हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोगों को एक नए वीडियो में। इसमें हम लोग, इसमें भी हम लोग मैथ्स pedagogy करेंगे फ्रेंड्स। इसमें हम लोग मैथ pedagogy के क्वेश्चन करेंगे कुछ। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, ठीक है। पियाजे के प्रस्ताव के अनुसार, ठीक है, पियाजे जो इसके पहले वाले वीडियो में हमने जाना, उसमें कहें कि पहले उन्होंने कहा था कि संख्या का संरक्षण करता है बच्चा, फिर उसके बाद लंबाई का करता है, उसके बाद वजन का करता है, उसके बाद वॉल्यूम का करता है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन को। क्वेश्चन कहता है कि पियाजे के प्रस्ताव के अनुसार माप में विभिन्नता भौतिक राशियों की संरक्षण की योग्यता के विषय में सही कथन को पहचानिए। वो कहता है कि क्वेश्चन कह रहा है कि पियाजे के प्रस्ताव जो है उसके अनुसार माप में विभिन्नता, माप में विभिन्नता, ठीक है, तो भौतिक राशियों के संरक्षण के योग्यता के विषय में सही कथन कौन सा है, ठीक है। तो चलिए अब ऑप्शन देखते हैं तो पता चलेगा, ठीक है। तो ऑप्शन ए है हमारा कि लंबाई में संरक्षण की समझ संख्याओं के संरक्षण से पहले होना चाहिए, ये गलत है, ठीक है, लंबाई संख्या के बाद आएगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट ऑप्शन है हमारा कि भार के संरक्षण की समझ आयतन के संरक्षण के सम से पहले आती है, ये तो सही है भाई, पहले उसको फिर उसके बाद ये सही है, ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल ही सही है, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन में ऑप्शन देख लेते हैं कि आयतन के संरक्षण की समझ द्रव्यमान की समझ से पहले होना चाहिए, ये भी गलत है। भार के संरक्षण की समझ संख्याओं के संरक्षण से पहले होना चाहिए, ये भी गलत है, ठीक है। हमने जाना कि जीन पियाजे ने कहा था कि सबसे पहले संख्या का हो, उसके बाद लंबाई का हो, उसके बाद भार का हो, उसके बाद माप का हो, ठीक है। संख्या का, लंबाई का, भार का, उसके बाद वॉल्यूम का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा कि शोएब कक्षा पाँच में पढ़ता है, क्या करता है, शोएब कक्षा पाँच में पढ़ता है, वह विभिन्न प्रकार के त्रिभुजों को विभिन्न भिन्न श्रेणियों में वर्गीकृत कर सकता है। वह विभिन्न प्रकार के जो त्रिभुज है उनको विभिन्न विभिन्न श्रेणियों में रख रहा है, ठीक है। तो लेकिन त्रिभुज के तीन कोनों का योग 380 होगा, होता है। त्रिभुज के तीनों कोनों का योग कितना होता है, तीन सौ, सॉरी, एक सौ अस्सी होता है, ठीक है। कि अमूर्त प्रमाण को समझने में उसे कठिनाई होती है, जो अमूर्त जो हम लोग जानते हैं कि इसका 90 डिग्री ऐसे कुछ, वो अमूर्त नहीं समझ पाता है। पियाजे के संज्ञानात्मक सिद्धांत के अनुसार शोएब का चरण कौन सा है, शोएब का चरण कौन सा है, ठीक है। तो बोल रहे हैं कि पूर्व संक्रियात्मक अवस्था है कि मूर्त संक्रियात्मक अवस्था है कि औपचारिक है कि संवेदिक अवस्था है, तो ये आपका हो जाएगा पूर्व हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर नहीं, पूर्व नहीं होगा फ्रेंड्स, मूर्त हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा, मूर्त, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था है, ठीक है। पहला होता है, पहला ऐसे उनका है कि संवेदी है जो कि बच्चा जन्म से दो वर्ष का होता है। उसके बाद पूर्व है जो कि बच्चे का दो से छः वर्ष का होता है, और वो फिर है मूर्त है जो कि छः से बारह का होता है और फिर औपचारिक है जो बारह से अठारह तक का होता है या तेरह से अठारह का होता है, ठीक है। तो हम बच्चा मूर्त अवस्था में है तो मूर्त अवस्था में वो क्या होता है, अमूर्त प्रमाण को समझने में उसे कठिनाई होती है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स। तो यहीं तक था मैथ pedagogy का क्लास, जिसमें हम लोगों ने दो V V I objective question किए फ्रेंड्स, जिसमें आप लोगों को भी इंटरेस्ट आया होगा, जिसमें हम लोगों ने जाना प्याजे के सिद्धांत को। तो thanks for watching, bye bye.